हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एडवांस लेवल के पजल्स के ऊपर, जिसमें आपके linear base, floor base, box base, ठीक है, और आपके ईयर और डेट्स वाले पजल्स आएंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले मैं आपकी दो वीडियो ले चुका हूँ पजल्स के ऊपर। अगर आपने वो दो वीडियो नहीं देखी हैं जहाँ पर मैंने बेसिक समझाया था पजल्स का, कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे कंडीशन लिखेंगे, तो वो आप जरूर देख लीजिए, वरना आपको इस वीडियो में कुछ भी समझ में नहीं आने वाला है, ठीक है। तो सबसे पहले क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर देखेंगे और आपको क्वेश्चन किस तरह सॉल्व करना है। सबसे पहले आपको क्वेश्चन को पढ़ना है, ठीक है, उसको नोट डाउन करना है। नोट डाउन करना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं स्क्रीनशॉट ले लेंगे। फिर आप क्या करेंगे, उसको सॉल्व करेंगे, फिर हमारे सोल्यूशन को देखेंगे, ठीक है। डायरेक्ट सोल्यूशन को मत देखिएगा, एक बार खुद से करने की कोशिश कीजिएगा। और अगर आप डायरेक्ट इस वीडियो में आए हैं, जंप कराया आपने इस वीडियो में, तो इससे पहले की दो वीडियो जरूर देखें, ठीक है। वहाँ पर मैंने आपको कंडीशन नोट कैसे करते हैं, क्यों करना है इस तरीके से, ठीक है, वो सब आपको बता रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फटाफट इन क्वेश्चन करना स्टार्ट कर रहा हूँ मैं, ठीक है। आप वीडियो को पॉज करने स्टार्ट कीजिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, देखिए कि यहाँ पर छः जने हैं, पहला रो में बैठे हुए हैं, अलग अलग कलर की टी शर्ट पहनी हुई है। कंडीशन क्या कह रहा है कि आलोक, जो आलोक है वो क्या कह रहा है कि इस position exactly opposite of Chetan, Chetan के अपोजिट बैठा हुआ है। आलोक जो है वो चेतन के अपोजिट बैठा हुआ है। और क्या कह रखा है, एंड डोनिंग, डोनिंग मतलब होता है पहनना, ब्लू टी शर्ट पहनी है। किसने बैठी है, एंड लगा है यहाँ पर, एंड मतलब आलोक की ही बात हो रही है। तो यहाँ पर ब्लू कलर की टी शर्ट इसने पहनी है आलोक ने, ठीक हो गया। फिर क्या कह रहा है, Bhavna sit immediate to the right of Divya, जो भावना बैठी है वो immediate to the right of Divya बैठी है। और अब देखिए यहाँ पर हमें ये नहीं पता है कि दिव्या कहाँ को देख रही है, नीचे की तरफ देख रही है, ऊपर की तरफ देख रही है। तो मैंने सिंपल ऐसी कंडीशन लिखी है, ठीक है। यहाँ पर आप ये चीज़ मान के चलेंगे कि ये कहीं को भी देख सकती है, ठीक है, साउथ को भी और नॉर्थ को भी। फिर क्या कह रहे हैं, एंड ड्रेस पिंक, ठीक है, किसकी बात हो रही है, एंड लगा है तो यहाँ पर बी की ही बात हो रही है, मतलब इसने क्या पहना है, पिंक कलर पहना है। फिर ये क्या कह रहा है, Faizal wear an orange shirt, Faizal ने ऑरेंज शर्ट पहनी है, फैजल ने बैठी है orange shirt, O R G लिख रहा हूँ, ठीक है। फिर क्या हो गया, ऑरेंज शर्ट पहनी है। फिर ये क्या कह रहा है, and not seated at neither of the end, ठीक है, जो फैजल है वो एंड में नहीं बैठा हुआ है। तो यहाँ पर देखिए बैठी छह जने रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, तो यहाँ यहाँ नहीं बैठ सकता, एंड में नहीं बैठ सकता, मतलब वो मिडिल में ही कहीं बैठा होगा। मान लीजिए मैंने इसको यहाँ बैठा दिया, ठीक है। आप दूसरी कंडीशन भी लेके चल लीजिए जहाँ पर आप इसको ऊपर बैठाएंगे साउथ की तरफ मुंह करके, ठीक है। तो अब देखिए अब मैं बैठा सकता हूँ डी और बी को, क्यों, क्योंकि देखिए इस लाइन में डी भी नहीं आ सकता, ऊपर वाली लाइन में डी भी आएगा या तो नीचे वाली लाइन में डी भी आएगा। और, और डी के बगल में क्या होना चाहिए, बी होना चाहिए। तो अभी मुझे कंफर्म नहीं पता चला, क्योंकि देखिए डी बी यहाँ भी बैठ सकता है, डी बी यहाँ भी बैठ सकता है, इस केस में डी बी यहाँ भी बैठ सकता है और यहाँ भी बैठ सकता है। और ये चीज़ ध्यान रखनी है, अगर आप डी को यहाँ बैठा रहे हैं, ठीक है, तो ये नीचे को फेस कर रहा होगा, तो इसका राइट कहाँ होगा, इस तरफ इसका राइट होगा। और इस तरफ अगर आप डी आपने इस तरफ को फेस करके बनाए तो इसका राइट कहाँ होगा, इस तरफ होगा। ये चीज़ ध्यान रखनी है, ठीक है।
फिर ये क्या कह रहा है देखिए, Ekta close green sit exactly opposite of Diya. अच्छा जो डी है इसके अपोजिट में कौन बैठी है, एकता बैठी है, जिसका कलर क्या है, ग्रीन है। मैंने जी लिख दिया, यहाँ पर थोड़ा सा गड़बड़ हो जाएगा, बाद में आपको समझ में नहीं आएगा, इसको सही से लिख लेते हैं। ई डी के, यहाँ से लिख लेते हैं, डी के अपोजिट में है क्या, एकता, और एकता का कलर क्या है, ग्रीन है। फिर ये कह रहा है can you determine the seating arrangement of the colour of each person. एक लाइन मिस कर दी है हमने। एडिशनली चेतन इज रेड, अच्छा चेतन इज रेड भी कह रहा है, चेतन इज रेड, तो चेतन क्या है आपका, रेड है। अब देखिए डी के अपोजिट में ई बैठा है तो डी यहाँ नहीं बैठ सकता, जैसे मैंने बोला था डी यहाँ नहीं बैठ सकता क्योंकि इसके अपोजिट एफ है, तो डी को कहाँ बैठ सकता है, डी यहीं को बैठना पड़ेगा क्योंकि डी के फिर राइट में एफ आएगा और यहाँ पर क्या होगा, डी यहाँ बैठ सकता है, तभी बी यहाँ पर बैठेगा क्योंकि डी के अपोजिट में क्या है, ई है, यहाँ पर डी के अपोजिट में क्या है, ई है। और यहाँ पर देखिए आलोक और सी का कोई भरोसा नहीं है, कहीं भी बैठ सकते हो। मैंने यहाँ लिख दिया आलोक, यहाँ लिख दिया सी, यहाँ लिख दिया आलोक, यहाँ लिख दिया सी, ठीक है। तो ये आपके आंसर बनेंगे, ठीक है। और अगर आप यहाँ ध्यान से देखें तो एफ के राइट में ई है, यहाँ भी एफ के राइट में ई है, एफ के लेफ्ट में ए और सी है, एफ के लेफ्ट में ए और सी है, बी के बी के राइट में सी और ए है और डी के राइट में बी है, यहाँ पर डी के राइट में बी है, बी के राइट में ए से, मतलब कंडीशन दोनों की सेम है, ठीक है। जो यहाँ पर पोजीशन आ रही है लेफ्ट और राइट की वो दोनों में ही सेम है। चेंज क्या आ रहा है, डायरेक्शन का चेंज आ रहा है। अगर डायरेक्शन वो क्वेश्चन में अलग चेंज करता है, इसके बाद जो क्वेश्चन आएंगे उसमें अगर वो अलग चेंज कर देता है डायरेक्शन, उसके हिसाब से आप आंसर देंगे, लेकिन आंसर ये क्या निकलेंगे, ये दो ही आंसर निकलेंगे, ठीक है। इस क्वेश्चन को देखिए क्या कह रहा है, यहाँ पर हमारे पास है पांच जने, ठीक है, बेन है, अलग अलग है, कुत्ते हैं उनके पास, डॉग हैं और अलग अलग कलर भी है। अच्छा तीन कंडीशन इसमें देखिए, तीन कंडीशन दे रखी है आपको, बंदे का नाम भी दे रखा है, कैट जो उनने एनिमल पालक है उनका नाम भी दे रखा है, और फिर आपको ये बता रखा है कि किस कलर का है, अच्छा कलर का भी बता रखा है, ठीक है। अब ये कह रहा है row in a house in a number one to five left to right, ठीक है, one to one to left to right इस तरह से बैठे हुए हैं, okay, one two three four five इस तरीके से बैठे हुए हैं, one two three four five, okay. और फिर ये क्या कह रहा है कि Eric does not reside in the first and last row, ठीक है, एरिक यहाँ नहीं बैठ सकता, मतलब एरिक यहाँ नहीं बैठ सकता ई, और एरिक यहाँ नहीं बैठ सकता, ई यहाँ नहीं बैठ सकता, मतलब एरिक यहाँ बैठा हुआ इन तीनों में से एक में, ठीक है। हम लिख लेते हैं, लाइन लगा लेते हैं। फिर क्या कह रहे हैं the individual who owns a cat lives in a middle house. अच्छा कैट वाला मिडिल हाउस में रहता है, ये कैट वाला होगा मिडिल हाउस पे रहता होगा। फिर ये कह रहा है, अब देखिए मैंने कैट यहाँ पर लिखा तो पहले मैं एनिमल के नेम यहीं पर लिख लेता हूँ, यहाँ पर ऐसे बना लेता हूँ, वरना कन्फ्यूजन हो जाएगी। यहाँ पर ऊपर आ जाएगा, ये स्क्रीन में आ रहा है, हाँ आ रहा है, तो ये हो जाएगा कैट इधर आ जाएगा, ठीक है, एनिमल के नेम यहाँ पर आ जाएंगे और नॉर्मल जो नेम होंगे यहाँ पर आ जाएंगे और कलर के नेम यहाँ पर आ जाएंगे, ठीक है।
ठीक है, Ben reside in house number three, number three में रहता है। And a favourite colour of yellow, favourite colour इसका है येलो है। अच्छा, फेवरेट कलर इसका येलो है और इसका नाम क्या है, बेन है, जो कि कहाँ रहता है, थर्ड पे रहता है। ओके, थर्ड पे रहेगा। यहाँ पर अभी थोड़ा गड़बड़ लग रहा है मेरे को, चलिए दो के लिए ये हो जाएगा, पहले के लिए ये हो जाएगा, दो तीसरे के लिए हो जाएगा, फोर्थ के लिए हो जाएगा, फिफ्थ के लिए हो जाएगा। यहाँ से इसको हटा, फोर्थ है ये और फिफ्थ है ये। ठीक हो गया, ठीक हो गया। कह रहा है Chris favourite colour is green, Chris का फेवरेट कलर है green and does not owns a dog, dog को ओन नहीं करता है। ठीक है, क्रिस का फेवरेट कलर क्या है, ग्रीन है, और ये किसको ओन नहीं करता है, डॉग को ओन नहीं करता है। ठीक हो गया। ये क्या कह रहा है, the owner of the parrot reside next to the person whose colour is blue. ठीक है, जो पैरेट वाला है वो किसके बगल में रहता है, ब्लू के बगल में रहता है, ब्लू के बगल में रहता है। और डेविड रिसाइड इन, अच्छा डेविड रहता है यहाँ पर, डेविड रहता है पहले इसमें, तो ये पहला, ये थोड़े यहाँ पर, ये हो जाएगा तीसरा, ये हो जाएगा दूसरा, ये हो जाएगा ये हो जाएगा डेविड, डेविड रहता है फर्स्ट उसमें, डेविड रहता है फर्स्ट उसमें। और फिर क्या कह रहा है, और the colour he does not owns a dog हो गया, David in the first house, the owner of the parrot reside, जो पैरेट है वो किसके बगल में रहता है, आपके ब्लू के बगल में रहता है। तो ब्लू इधर लेफ्ट हैंड साइड भी आ सकता है और राइट हैंड साइड भी आ सकता है। और फिर क्या कह रहा है, colour is blue, Alex owns a rabbit, Alex own करता है रैबिट, एलेक्स ओन क्या करता है, रेबिट करता है, रैबिट ओन करता है। और the owner of the fish reside in the house next to the right of the person whose favourite colour is red. अच्छा, जो फिश वाला है वो किसके राइट में है, वो किसके राइट में है, रेड के। अच्छा, रेड के राइट में है फिश वाला, ओके। तो ये कह रहा है, और रेड और बी और सी आर नेक्स्ट नेबर, ठीक है। और पैरेट रहता है ओल्ड ऑड में, पैरेट रहता है कहाँ, ऑड में, ठीक है। तो देखिए डेविड, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। देखिए बैन यहाँ रहता है, डेविड यहाँ रहता है, मैंने यहाँ नहीं डेविड यहाँ लिख दिया क्या, डी यहाँ रहता है, बैन यहाँ रहता है, ठीक है, डी बी यहाँ रहता है। अब सी या तो इधर रहेगा या तो इधर रहेगा, और सी और ई ऐसे रख सकता है, मतलब या तो सी इधर आएगा या तो ई आएगा इधर, या तो सी आएगा या तो ई आएगा। क्यों ई लास्ट में नहीं आ सकता, यहाँ नहीं आ सकता, और सी बी के बैन के नेबर के बगल में है, और सी ई ई ने मतलब यहाँ पर ये दो जगह घेर रखी है, सी और ई ने क्या कर रखा है, ये दो जगह घेर रखी है सी और ई ने। तो बचा क्या, ए, एल एक्स, एल एक्स आ जाएगा यहाँ पर, जिसके पास है रैबिट।
रैबिट, ठीक है। अब पैरेट रहता है ऑड में, पैरेट है ऑड में, कैट में यहाँ पर आ गया, यहाँ पर मतलब पैरेट यहीं रहता होगा एक में, पैरेट यहाँ रहता होगा। पैरेट के बगल में रहता है ब्लू, अब ब्लू इस साइड तो नहीं रहेगा, इस साइड ही रहेगा, तो ब्लू आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है, ब्लू आ जाएगा यहाँ पर। अगर ब्लू यहाँ पर आ गया, ये कंडीशन भी हो गई। और ओके ओके एलिस रैबिट वाली हो गई। रेड फिश, रेड फिश कैसे आएगी? सी के पास रहता है ग्रीन, ओके तो देखिए यहाँ तो ब्लू आ गया, तो सी आएगा यहीं पर जिसके पास होगा ग्रीन, ठीक हो गया। और फिर ये क्या कह रहा है कि रेड के राइट में फिश रहता है, और रेड के राइट में फिश, तो रेड यहाँ पर आएगा तो फिश यहाँ पर, रेड यहाँ पर नहीं आ सकता, रेड यहाँ पर नहीं आ सकता, तो रेड के लिए सिर्फ यही जगह बची, फिश आ गया यहाँ पर, ठीक है। और फिश यहाँ पर नहीं, फिश यहाँ पर लिखना पड़ेगा मेरे को, ये क्या कर दिया मैंने, ये ये था डेविड, ये था आपका बेन, बेन था ये, ठीक है। सी था यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर सी नहीं होगा, यहाँ पर नहीं होगा, ओके बैन आ गया, ये आ गया, सी आ गया, डी आ गया, और रेड ब्लू यहाँ पर आ सकता है, रेड ब्लू यहाँ पर नहीं आ सकता, okay hmm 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 red fish, okay okay. यहाँ पर देखिए जो ये कंडीशन है ना आपकी रेड और फिश वाली, इसको हम यहाँ पर नहीं रख सकते रेड को, क्यों क्यों नहीं रख सकते? क्योंकि यहाँ पर ये नहीं बता रखा है कि बंदे किधर को देख रहे हैं, ठीक है, हमें यही नहीं पता है, ठीक है। वो साउथ को भी देख सकते हैं, नॉर्थ को भी देख सकते हैं। अगर वो नॉर्थ की साउथ की तरफ देख रहे होंगे तो क्या बोलते हैं, जो राइट होगा वो इस तरफ होगा, और साउथ नॉर्थ की तरफ देख रहे होंगे तो राइट किस तरफ होगा, इस तरफ होगा, ठीक है। तो यहाँ पर डायरेक्शन हमें पता नहीं है कि किस तरफ देख रहे हैं, थोड़ा और कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है ये, क्यों? क्योंकि इसमें हमें डायरेक्शन भी नहीं पता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो मैं ले रहा था रेड इधर के फिश इधर पे, वो नहीं आ पाएगा, ठीक है। तो रेड यहाँ पर से नहीं होगा, ये रेड यहाँ पर से नहीं होगा, ठीक है, कंफर्म नहीं हो सकता, मतलब रेड यहाँ भी हो सकता है क्योंकि इसके बगल में फिश हो सकता है। सी तो यहीं पर ही होगा, सीधी सी बात है, क्योंकि सी के पास ग्रीन है तो सी तो यहीं पर ही होगा, ठीक हो गया। और सी यहाँ पर होगा तो एरिक होगा यहाँ पर, सी ऊपर ऊपर लिख दिया तो एरिक होगा यहाँ पर, एरिक यहाँ पर है, तो नेम तो सारे आ गए हैं, ठीक है। कलर का बचा हुआ है और यहाँ पर उसका बचा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ डॉग नहीं आ सकता, डॉग तो यहीं आएगा, तो फिश यहाँ आएगा, फिश यहाँ आएगा, तो इसका मतलब क्या है कि आपका जो ये बैठा हुआ है रेड, रेड बैठा है यहाँ और इसका राइट होगा इधर को, मतलब ये नीचे को देख रहा है, मतलब जो ए है, जो ए है, ए नाम का बंदा है वो नीचे की तरफ देख रहा है, तभी उसका राइट इस तरफ है, ठीक है। थोड़ा और कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन था ये, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन था ये। बचा हुआ कलर आ जाएगा यहाँ पर, बचा हुआ कलर आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, इसको फिर से देखिएगा बार रिपीट करके, फिर मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर सबसे पहले हमने क्या करा, बैन को रखा, ठीक है, बैन का येलो कलर था, उसका कैट थी, मैंने यहाँ रख दिया। उसके बाद उसका देख लीजिएगा मैंने क्या क्या किया है, ठीक है, क्योंकि अभी इतना याद करना मुश्किल हो जाएगा कि मैंने क्या क्या स्टेप किए थे, ठीक है, सॉल्व करने, तो एक बार पीछे देख लीजिएगा। ध्यान क्या रखना है, ध्यान ये रखना है कि यहाँ पर हमें डायरेक्शन नहीं पता है कि रेड फिश के राइट में बोला ना, रेड के राइट में बोला, तो हमें पता नहीं है कि किस तरफ देख रहा है, वो नीचे को भी देख सकता है, तो राइट इधर को बन जाएगा उस तरफ, ठीक है। अब ये क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, ट्वेल्व पर्सन वेयरिंग पैरेलल एक दूसरे के हैं, सिक्स पर्सन वे इक्वल डिस्टेंस पे हैं, ठीक है, हो गया। साउथ, अच्छा ये वाले इधर को देख रहे हैं, और अच्छा इसमें बता रखा है कि कौन से वाले, तो यहाँ पर हमें बता रखा है देखिए कि A B C D E वाले साउथ की तरफ देख रहे हैं, फेसिंग साउथ, और P Q R S T U वाले कहाँ देख रहे हैं, और एम देवा फेसिंग नॉर्थ की तरफ देख रहे हैं। पी इज, पी क्या कह रहा है, P was seated second from the end, ठीक है, तो बारह जने बैठे हैं, मैं एक दो तीन चार पाँच छः जने ऐसे बनाता हूँ, ऊपर ऐसे बैठाऊंगा एक दो तीन चार पाँच छः। दो कंडीशन क्यों बना रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर पहली कंडीशन में इसने बोल दिया P seated from the second from the end, मतलब पी या तो ऐसे बैठा होगा या तो ऐसे बैठा होगा। पी कहाँ बैठे हैं देखिए, पी फेस कर रहे हैं नॉर्थ की तरफ, नॉर्थ की तरफ, मतलब नॉर्थ वाले ये होंगे, साउथ वाले ये होंगे, नॉर्थ वाले ये होंगे, साउथ वाले ये होंगे, या तो पी यहाँ बैठा होगा या तो पी यहाँ बैठा होगा। दो कंडीशन बनी, फटाफट सॉल्व करूंगा। One person is seated between P and the one who faces A. यहाँ पर देखिए क्या कह रहा है, वन पर्सन, एक जना बैठा है किसके बीच में, पी और the one who faces A, मतलब ए को जो फेस कर रहा है उसके बीच में एक जना बैठा है। ए यहाँ पर होगा क्योंकि ए इधर ही साइड है, उसको जो फेस कर रहा है, ठीक है, उसको जो फेस कर रहा है, उसको फेस कर रहा हो कोई यहाँ पर बंदा, उसके बीच में एक जना बैठा है। इसी तरह से ए यहाँ पर होगा, ए जिस ए को ये फेस कर रहा होगा, कोई बंदा होगा फेस कर रहा होगा, उसके बीच में एक जना बैठा हुआ है, ठीक है, ये कह रहा है ये। इस लाइन का मतलब समझिए, वन पर्सन, एक पर्सन बैठा हुआ है किसके बीच में, पी के बीच में, पी के बीच में, पी के बीच में और उसके बीच में जो ए को देख रहा है, पी के बीच में और उसके बीच में जो ए को देख रहा है, ठीक है। तो ऐसे बनेगी दो कंडीशन, ठीक है। और क्या है, B is seated to the immediate right of A, जो बी है वो इमीडिएट राइट में बैठा हुआ है, तो बी इधर, ए इधर को देख रहा है, ए इधर को देख रहा है, तो राइट कहाँ होगा, इस तरफ होगा, ठीक है। तो यहां पर आ जाएगा बी और यहां पर आ जाएगा बी, ठीक है। उसके बाद क्या कह रहा है, C was seated third to the right of D, C जो है वो थर्ड टू द राइट में है किसके, डी के। अब देखिए सी ए बी सी वाले ऊपर बैठे हुए हैं, अब ये राइट बोला है तो हम किस तरफ बनाएंगे कंडीशन, मैंने आपको क्या बताया था, उल्टा बनाएंगे, तो यहाँ पर लेफ्ट की तरफ बनाएंगे। क्या कह रहे हैं फिर से पढ़ लेते हैं, C is was seated third to the right, C क्या है, थर्ड टू द राइट में बैठा है डी के, डी नीचे की तरफ देख रहा होगा तो राइट कहाँ होगा, इस तरफ होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए डी कहाँ बैठ सकता है, डी यहाँ नहीं बैठ सकता, दो छोड़ के सी, डी यहाँ नहीं बैठ सकता, दो छोड़ के सी, तो डी को बैठना पड़ेगा यहाँ पर, दो छोड़ के सी आएगा यहाँ पर, इसमें भी ऐसे होगा, डी यहाँ नहीं बैठ सकता, डी यहीं को बैठना पड़ेगा डी को, सी यहाँ पर आएगा। ये हो गया कंफर्म। ठीक है, Q faces the one who seated second to the left of B. अब क्यू किसको फेस कर रहा है, क्यू एक जने को फेस कर रहा है जो कि फेस कर रहा है one who sit second to the left, second B का सेकंड टू द लेफ्ट का होगा राइट की तरफ, first second, second to the right, इसको क्यू फेस कर रहा है, ये कह रहा है ना, Q faces the one who seated second to the left of B, ठीक है। इसी तरह से बी का लेफ्ट का है फर्स्ट सेकंड यहाँ, तो क्यू मतलब यहाँ पर होगा, ठीक हो गया। One of the immediate neighbour of D faces S, one of the immediate neighbour, D का एक नेबर एस को फेस कर रहा है, डी का एक नेबर एस को, देखिए डी का, डी के दो नेबर है, एक ये नेबर है, एक ये नेबर है, ये वाला तो पी को फेस कर रहा है, तो ये वाला एस को फेस कर रहा है, मतलब ये एस है। इसी तरह से डी का दो नेबर है, एक इधर भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है, और दोनों एस को फेस कर सकते हैं, तो हमें कंफर्म नहीं है एस कहाँ पर आएगा, ठीक है। T seated second to the right of S, जो टी है वो सेकंड टू द राइट में है एस के, ठीक है, एस के टी, तो यहाँ पर देखिए एस से एक छोड़ के टी यहाँ नहीं आ पाएगा, तो ये कंडीशन मतलब गलत है। इसका मतलब क्या हुआ, एस यहाँ भी नहीं आ पाएगा, इधर एस मतलब इधर ही होगा, तभी तो राइट में टी आ पाएगा, तो टी यहाँ पर हो जाएगा। अब क्या बचा, one person who seated between E and the one who faces U, one person seated between E, देखिए ई के बीच में और उसके बीच में यू को जो फेस कर रहा है, यू को जो फेस कर रहा है उसके बीच में एक जना बैठा हुआ है, तो यू इस तरफ भी हो सकता है, इस तरफ भी। कहने का मतलब देखिए ये कह रहा है कि ई के बीच में वन पर्सन सीट बैठा हुआ है, कहाँ, बिटवीन ई में एंड ई और उसके बीच में बैठा है जो यू को फेस कर रहा है, यू इधर को भी फेस कर सकता है और यू ऐसे ही फेस कर सकता है, एक छोड़ के इधर को भी तो बैठ सकता है ई के, और एक छोड़ के इधर को भी बैठ सकता है, ठीक हो गया। देखिए अगर ई यहाँ बैठा होगा, ई यहाँ बैठा होगा अगर इस वाले उसमें, तो एक छोड़ के आएगा ए, ए उसको फेस करोगे यू जो कि यहाँ पर नहीं है, मतलब ई बैठा है यहाँ पर, इसको एक छोड़ के बी जिसके यहाँ पर यू बैठा हुआ है, तो पी क्यू आर, आर बचा है ना, आर बचा होगा, आर आ जाएगा यहाँ पर, और यहाँ पर A B C D E F, F बचा होगा यहाँ पर, एफ यहाँ पर आ जाएगा, A B C D E, अच्छा A B C D E and F, अच्छा एफ भी तो है यहाँ पर, ठीक है, तो एफ आ जाएगा, तो ऐसे सॉल्व होगा ये इसका आंसर बनेगा, ठीक हो गया। ठीक है, थोड़े दिमाग खोलने वाले क्वेश्चन है, मल्टीपल कंडीशन वाले क्वेश्चन है, इसलिए मैंने यहाँ पर क्वेश्चन थोड़े कम रखे हैं ताकि आपका एग्जॉस्ट ना हो जाए दिमाग, ठीक है। तो आप, मैं होप कर रहा हूँ कि आप वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को कॉल रहे होंगे, ठीक है। वीडियो को पॉज कीजिए, टाइम लगने दीजिए। देखिए टाइम जो अगर उसको कुछ अचीव करना है तो उसमें टाइम पक्का लगेगा, ठीक है, तो थोड़ा टाइम लगिए, फटाफट जल्दबाजी में ये नहीं मैं सीख लेता हूँ आज, ठीक है, आराम से कीजिए, क्वेश्चन करिए, क्योंकि अगर आप यहाँ कर पाएंगे तो वहाँ भी ईजिली कर पाएंगे। इससे ईजी लेवल के ही क्वेश्चन आते हैं। हमने जो क्वेश्चन यहाँ पर प्रिपेयर किए हैं वो इस लेवल किए हैं कि आपको अगर Interview में फर्स्ट राउंड में अगर ये क्वेश्चन देखने को मिलते हैं तो आप इसको ईजिली सॉल्व कर पाएँ। और ऐसा मत सोचिएगा कि Quantitative Aptitude और Reasoning नहीं आता, ठीक है, अगर ऐसा होता तो आप कोई से भी बड़ी बड़ी जो साइट जो कंप्यूटर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सिखाती हैं उनकी साइट खोल के देख लीजिए, वहाँ पर आपको एक सेक्शन एप्टीट्यूड और Reasoning का पक्का मिलेगा। कोई से भी देखिए बड़े बड़े ब्रांड के मैं नेम यहाँ पर ले नहीं सकता, कोई सी ब्रांड के नेम लीजिए, कोई सी वेबसाइट खोल लीजिए, वहाँ पर वो Quantitative Aptitude और Reasoning का कोर्स पक्का मिलेगा। हम यहाँ पर इसको फ्री में प्रोवाइड करा रहे हैं क्योंकि हमारे जो स्टूडेंट्स थे, कुछ स्टूडेंट्स जो हमसे पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है, फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में, अब वो प्रॉब्लम फेस कर रहे थे क्योंकि जो उनके सीनियर हैं थर्ड ईयर फोर्थ ईयर में, अब वो थर्ड ईयर में हैं, उनने हमें बताया है कि वहाँ पर जो आपकी कंपनीज हैं वो Quantitative Aptitude और Reasoning पढ़ा रही हैं, उनको पता नहीं है कहाँ से पढ़ना है, ठीक है, और कितने लेवल का पढ़ना है, किस लेवल का पढ़ना है, तो इसलिए हमने ये पूरा कोर्स बनाया है, ठीक है। दो तीन बच्चों से हमें इंक्वायरी आ रही थी तो हमने यहाँ पर एक कोर्स बना दिया। मैंने कहा आपका Interview का टाइम चल ही रहा है अभी, ठीक है, फोर्थ ईयर वालों का Interview का टाइम चल ही रहा होगा, कंपनीज आई रही होंगी, तो वहाँ पर आपको हेल्प करेंगे, ठीक है। तो कोई भी आपके सीनियर हैं जो भी अभी Interview दे रहे हैं या Interview देने की सोच रहे हैं, ठीक है, तो उनको ये प्लेलिस्ट जरूर रिकमेंड कीजिए ताकि उनका ईजिली सिलेक्शन हो पाए, पहला राउंड उनका क्लियर हो पाए, ठीक है। तो इतनी हेल्प अगर आप हमारी कर सकते हैं तो बहुत बढ़िया, ठीक है। तो पिक्चर हमारे पास पांच जने हैं जो पिक्चर ले रहे हैं, seated around a table, circular table है, ठीक है, सर्कुलर, हाँ सर्कुलर, और ये डिफरेंट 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 जगह से हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सिर्फ बंदे ही नहीं बैठे हैं, बंदों के साथ साथ क्या बैठे हुए हैं वो, वो किस सिटी है वो भी बता रखा है, ठीक हो गया, ओके। और गणेश, अब हम चलो कंडीशन नोट करना स्टार्ट करते हैं। अभी इसको मैं किस तरीके से कर रहा हूँ, इसको मैं थर्ड मेथड से कर रहा हूँ। थर्ड मेथड से एक दो तीन चार पाँच जने बैठे हैं, तो मैंने पाँच जने ऐसे बैठा दिए। या जरूरी नहीं मैं पहले से खींच के रखूँ लाइन, मैं कंडीशन के हिसाब से देखूंगा, ठीक है। तो इसमें ध्यान देने वाली बात क्या है कि जो सर्कुलर है, सर्कल है, मैं इसको यहाँ से काट दे रहा हूँ, फिर इसको खोल दे रहा हूँ। इस तरह से मैंने क्या करा, खोल दिया इस तरह से ऐसे, तो ये ऐसे करके ऐसे बन जाएगा। यहाँ पर यार देखेंगे जो यहाँ पर होगा वो घूम के इधर आएगा, मतलब इसके राइट जो होगा, इसका राइट जो होगा इधर होगा, और इसका जो यहाँ पर जो बंदा बैठा होगा इसका लेफ्ट कहाँ होगा, ये होगा। ये चीज़ ध्यान रखेगा, ठीक है। बच्चों को इसमें कंफ्यूजन हो जाती है कि लेफ्ट किधर को राइट किधर को, ये चीज़ ध्यान रखेगा। तो क्या कह रहा है गणेश, कह रहा है सीटेड कलकत्ता दिनेश, हाँ ठीक है, गणेश, गणेश जो है फ्रॉम मुंबई है, ठीक है, और चिन्ह, ठीक है, गणेश क्या है मुंबई से है, तो जी के आगे एम लिख दिया मैंने, ठीक है। ये मैं शॉर्ट में इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि मुझे आदत है, ठीक है। अगर आपको थोड़ी सी भी कंफ्यूजन होती है कि जी एम क्या है तो आप सीधे यू लिख दीजिए, जी एम यू मुंबई, जो भी आपको इनिशियल्स आपको पसंद आए वो लिख सकते हैं, ठीक है। जरूरी नहीं जैसे मैं लिख रहा हूँ वैसे ही आप लिखें, मैं इसलिए लिख रहा हूँ कि मुझे आदत हो चुकी है और मुझे याद रहता है इतना कि हाँ इसका मतलब ये था, इसका मतलब ये था, ठीक है। क्योंकि जब स्टार्टिंग में आप कर रहे होंगे तो आपको इतनी आदत नहीं होगी, तो आप थोड़ा थोड़ा लिख सकते हैं, G G N E N M U M, Mumbai को एम यू एम लिख सकते हैं। Sit two seat away from Kavita, ठीक है, वो दो सीट छोड़ के बैठा हुआ है, ठीक है। गणेश फ्रॉम मुंबई, गणेश मुंबई से है जो कि एक सीट छोड़ के बैठा है। अब देखिए यहाँ कह रहा है two seat away, two seat away का मतलब क्या होता है, मान लीजिए ये एक ना, ये ये पहली सीट बैठा है, दूसरी सीट ये है, तीसरी सीट ये है, ठीक है। तो अगर मैं कहूँ कि एक बंदा यहाँ बैठा है बी में, तो कितनी सीट छोड़ के बैठा है, दो सीट छोड़ के बैठा है। क्यों? क्योंकि ये पहली सीट में बैठा है, तीसरी सीट में बैठा है, दो जनों का फर्क है ना। यहाँ थ्री माइनस टू वन ही तो हुआ, नहीं थ्री माइनस वन टू जना हुआ ना, थ्री माइनस इन दोनों के बीच में डिफरेंस कितने का है, दो का। तो दो सीट छोड़ के बीच में दो सीट है ऐसा नहीं कहा है, बीच में दो सीट है ऐसा नहीं कहा है, क्या कहा है, दो सीट छोड़ के बैठा है। अगर ये पहली सीट में बैठा है तो दूसरी सीट, पहली सीट कौन सी रहेगी, दूसरी, दूसरी सीट कौन सी रहेगी, तीसरी, दो सीट छोड़ के बैठा है। Second seat, second seat away from the, देखिए जैसे फर्स्ट राइट होता है ना, ये ए आर है, इसका फर्स्ट राइट क्या हुआ, ये वाला फर्स्ट राइट, इसको फर्स्ट राइट बोलते हैं। वैसे ही यहाँ पर क्या होता है, जब हम बोलते हैं टू सीट अवे तो इसका मतलब ये होता है कि एक सीट बीच में गैप छुटी हुई है, ठीक है। तो यहाँ पर जो गणेश है, गणेश है is two seat away from Kavita, जो गणेश है वो दो सीट अवे है, मतलब एक सीट अवे उसके बीच में, कविता के बीच में एक सीट है, मतलब गणेश ऐसे ही बैठ सकता है, कविता इधर ही बैठ सकती है, दोनों तरफ बैठ सकते हैं, ठीक है। H is a Delhi native sit next to immediate और बेंगलोर, जो एच है वो कहाँ से है, दिल्ली से है और वो बेंगलोर के बगल में बैठा हुआ है, ठीक है। तो बेंगलोर इधर भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है, तो मैं दोनों तरफ कंडीशन लेके चल रहा हूँ, एच यहाँ, बेंगलोर यहाँ, ठीक है। तो एच एक जना, दो जने हो गए, एक जना ये हो गया, ये हो गया, दिल्ली से ये हो गया। Ishan is not from Mumbai, Ishan Mumbai में से नहीं है, ओके, एम से नहीं है और डी से नहीं है। The person from Kolkata is seated between H और आई, ठीक हो गया, हाँ ठीक है। अब देखिए ये लाइन देखिए, ये कह रहे हैं एच और आई के बीच में कोलकाता वाला बैठा है। देखिए एच से यहाँ छोड़ के अगर आई यहाँ बैठा होता तो कोलकाता वाला होता, ये तो बेंगलोर वाला है, तो मतलब आई इधर को नहीं बैठा है, आई इधर को बैठा है, एक जना छोड़ के आई इधर को बैठा है। और ये वाला कौन सा है, कोलकाता वाला है, हमें पता चल गया। इसी तरह से यहाँ भी होगा, दोनों कंडीशन लेके चल रहा हूँ मैं। तो ये क्या हो जाएगा, आई हो जाएगा, और इसके बीच में क्या होगा, कोलकाता वाला यहाँ बैठा होगा। एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, पांच जने बैठे हैं, तो मैंने पांचवें इधर को मान लिया, इस वाले केस में मैंने इधर को मान लिया। अब आप बोलेंगे इधर क्यों माना और इधर इसमें इधर क्यों माना, देखिए चाहे मैं इसको यहाँ भी नहीं मानता ना, यही मानता तब भी बात तो ही पड़ती। बैन बांग्लादेश के, बेंगलोर के राइट में कौन आता, ये वाला बंदा, और यहाँ पर आई के राइट में कौन सा, ये वाला बंदा। अगर मैं इसको यहाँ चुन नहीं लेता, यहाँ लेता, तो बेंगलोर के राइट में कौन सा था, ये वाला बंदा। मतलब कहीं भी लूँ, चाहे इधर लूँ चाहे इधर लूँ, वो राइट में ही होगा, ठीक है, वो राइट में ही होगा, ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। अब देखिए हमने राइट में बैठा लिया, ऐसे ऐसे दोनों तरफ बैठा लिया। फिर क्या कह रहा है देखिए, ईशान मुंबई में से नहीं हो सकता, दिल्ली में से नहीं हो सकता, मतलब आई वाला मुंबई से दिल्ली से नहीं हो सकता। अब हमारे पास मुंबई और दिल्ली बचा, मुंबई बचा, मुंबई यहाँ नहीं हो सकता तो मुंबई यहीं होगा, ठीक है, यहाँ नहीं हो सकता तो मुंबई यहीं होगा, ठीक है, ओके।
ओके जी, ओके के। अब ये क्या कह रहा है, जी है मुंबई में से, तो यहाँ पर जी होगा, इसका मतलब ये भी जी होगा। जी से एक छोड़ के के है कह रहा है, जी से एक छोड़ के के है, देखिए जी से एक छोड़ के इधर को एच है, मतलब इधर को के होगा, मतलब इधर को के होगा, मतलब यहाँ से घूमेगा, यहाँ एक जना ये छूट गया, के होगा यहाँ पर। इसी तरह से जी से इधर को के नहीं हो सकता, तो मतलब जी से इधर को होगा के, एक जना छोड़ के के, क्योंकि दोनों साइड हो सकता है ना, इधर साइड भी हो सकता है, इधर साइड भी एक छोड़ के हो सकता है, ठीक हो गया। अब देखिए अब क्या ऐसा कोलकाता स्टेटस भी नहीं आया, ठीक है ठीक है कविता, हाँ हाँ ये हो गया। और क्या कोई कंडीशन रह गई है हमारी, बचा क्या, बच्चा हमारा चेन्नई, ये होगा चेन्नई से, ये भी चेन्नई से, और बन जी जे बच गया, जे बच गया यहाँ, जे आ गया यहाँ, ठीक है। तो कंडीशन इसमें कैसी बन गई, ठीक है, तो इसमें दो कंडीशन बन जाएंगी। ये बार पढ़ लेते हैं, ठीक है। ओ शिट, हमारा पेन गिर गया, ये म्यूट कर लेगा इस पार्ट को, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या था हमारा, Around the table, circular table each are different. Mumbai, Delhi, Kolkata, Chennai, Bangalore. Ganesh is from Mumbai. Sit two seat away from the Kavita. Two seat away from the Kavita. Okay. And a Delhi native sit next to the individual from Bangalore. And is not from Mumbai or Shan, Delhi. The person from Kolkata is seated between her and Lisa. ठीक है, सब कुछ सही है। तो ये कंडीशन बन जाएंगी आपकी, ठीक है। अब इसमें क्वेश्चन जिस हिसाब से आएंगे उस हिसाब से बताएंगे। अगर क्वेश्चन में उसने आपसे बोला कि एच के राइट में, एच के एच नॉर्थ देख रहा है, उसके राइट में क्या है, जया बैठा है, ठीक है, तो ये वाला सही हो जाएगा। और अगर उसने बोला कि एच नॉर्थ की तरफ देख रहा है, उसके राइट में के बैठा है, के कौन है, कविता बैठी है, तो ये वाला सही हो जाएगा। तो दोनों कंडीशन हो सकती हैं सही, ठीक है। ये इसी तरह से फेम की गई हैं ताकि आपके जो बाकी जिसमें पांच क्वेश्चन आते हैं उसमें आपको एक थोड़ा मैनिपुलेट कर सके, ठीक है, क्वेश्चन में कंफ्यूजन कर सके कि अगर एच नॉर्थ को देख रहा है उसके राइट में के है, ठीक है, तो ये वाली कंडीशन सही हो जाएगी, मतलब इसके हिसाब से आप आंसर देंगे। अगर वो बोलता है कि एच नीचे की तरफ देख रहा है उसके राइट में के है, तो ये वाली कंडीशन सही हो जाएगी, इसके हिसाब से आप आंसर देंगे, ठीक है। अब ये वाला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, एट पर्सन है, लाइन में है, equal person are facing south and north, ठीक हो गया। नॉट है ना two consecutive adjacent faces same direction. अच्छा यहाँ पर देखिए क्या कह रहा है, not more than two consecutive adjacent person faces the same direction. मतलब कहने का ये है कि यहाँ से या तो दो ही जने हो सकते हैं बस, मतलब मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा कितने होते हैं, दो ही जने हो सकते हैं, तीन जने एक ही डायरेक्शन को फेस नहीं कर सकते। या तो दो जने ऊपर को देख रहे होंगे, एक जना नीचे को देख रहा होगा, एक जना ऊपर, एक जना नीचे, एक जना ऊपर, इस तरह से हो सकता है। मतलब तीन जने फेस नहीं करोगे सेम डायरेक्शन को। Person on the extreme end faces the same direction, मतलब जो एंड में होंगे, कोने कोने में होंगे, वो सेम डायरेक्शन को फेस कर रहे होंगे, ठीक हो गया। A is third to the right of D, और कहाँ को फेस कर रहे हैं सबके सब पता नहीं है, फेस ही नहीं कर रहे, पता नहीं चल रहा, तो यहाँ पर हमें पता नहीं चल रहा, ठीक है। तो यहाँ पर डायरेक्शन का कोई बिल्कुल भी पता नहीं है। A is third to the right, third to the right में बैठा है डी के, डी के थर्ड टू द राइट में बैठा हुआ है, ठीक है। मैंने ऐसे बनाया, डायरेक्शन नहीं देखिए। Who is the immediate neighbour of H, जो कि इमीडिएट नेबर है एच का, हु सिट इमीडिएट राइट, अच्छा एच के राइट में बैठा हुआ है, एच के राइट में बैठा हुआ है डी, ठीक है, इमीडिएट राइट में। H faces the north direction, मतलब एच फेस कर रहा है नॉर्थ डायरेक्शन, ठीक है। देखिए अगर एच नॉर्थ डायरेक्शन फेस कर रहा है तो एच यहीं पर ही होगा, क्यों? क्योंकि इसके राइट में डी इधर को होगा। अब ए इधर को भी हो सकता है और ए इधर को भी हो सकता है, दोनों जगह हो सकता है, ठीक। तो मैं इसको बना ही लेता हूँ। सबसे पहले कंडीशन नोट कर लेंगे। डी से दो छोड़ के था ए राइट की तरफ, दो छोड़ के था ना, थर्ड टू द राइट, ठीक है। और एच के बगल में था डी, और एच देख रहा हूँ ऊपर को, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एच मैंने ये बनाया, डी मैंने ये बनाया, मैंने मान लिया कि डी भी ऊपर को ही देख रहा है, तो एक दो छोड़ के ए यहाँ पर होगा। एच मैंने ये बनाया, इसके राइट में था डी और दो छोड़ के, अब मैंने सोचा कि ये नॉर्थ की तरफ, नीचे की तरफ देख रहा है, साउथ की तरफ देख रहा है, तो दो ए कहाँ, दो कहाँ छोड़ेंगे, एक यहाँ छोड़ेगा, एक यहाँ छोड़ेगा, दो, और ए ऐसे होगा। यहाँ कितने जने होंगे, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, आठ जने कैसे भी हो सकते हैं। अब ये इतने आगे, अब इसके आगे देखते हैं। H faces two person sit between A and E, A और ई के बीच में दो जने बैठते हैं। अब देखिए डी से एक छोड़ के ए बैठे हैं, ठीक है, ए से दो छोड़ के डी इधर को बैठा है, तो ई तो इधर को ही बैठा होगा। तो यहाँ देखिए कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यहाँ कंप्लीट हो गए, मतलब ये मैंने बैठाए हैं, ठीक है। अब ये कंफर्म नहीं है कि ठीक ही होगा, ठीक है, ये आठ जने तो ऐसे कंप्लीट हो गए। अब देखिए डी से इधर छोड़ के ए है, तो ई इधर को तो होगा नहीं, ई इधर को ही होगा। अब यहाँ कितने जने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, यहाँ सात जने हो गए। आठ जना इधर भी हो सकता है और इधर भी हो सकता है, मुझे कंफर्म नहीं है, ठीक है, क्वेश्चन के हिसाब से तो देख लेंगे क्वेश्चन में जिस हिसाब से बोला होगा। अब देखिए आगे क्या कहते हैं, यहाँ तो हमने पढ़ लिया A third to the left of right, whose immediate neighbour of H, H faces north direction, two person sit between A and E, D A does not sit on extreme end, अच्छा ए एंड में नहीं बैठेगा, ठीक है, वो तो वैसे भी नहीं बैठ रहा है। B sit immediate right of C, जो बी है, जो बी है वो इमीडिएट राइट में बैठा है सी के, ठीक है, कंडीशन नोट कर ली। And both faces south direction, अच्छा साउथ डायरेक्शन फेस कर रहे मतलब सी ऐसे बैठा होगा तो बी इस तरह बैठा होगा, उल्टा बैठा होगा ना, उल्टा बनाते हैं हम लोग, और ये नीचे को तरफ देख रहे हैं, ठीक हो गया। अब ये क्या कह रहा है, And both face south direction. B and A, जो बी और ए है, are not adjacent to each other, एक दूसरे के एडजेसेंट नहीं है। G does not face south, G south face नहीं कर रहा, मतलब जी नॉर्थ फेस कर रहा है, ये जी है नॉर्थ फेस कर रहा है, और बी सी क्या है, और ए और बी एडजेसेंट नहीं है कर रहा है। ओके, मेरे को एक चीज बताइए, ये कंडीशन है इसमें आठ के आठ पूरे हो रहे हैं, मतलब और कोई जगह बची ही नहीं है इसको पूरा करने के लिए, तो बी सी कैसे आ सकता है? बी और सी यहाँ नहीं आ सकता, ठीक है, ये ऊपर को इस देख रहा था, ठीक है, ये भी ऊपर को देख रहा था इस दोनों में, ठीक है। इस केस में क्या था, ये ऊपर को देख रहा था और ये देख रहा था नीचे को, ये चीज़ समझ में आई, ठीक है। ये इनकी डायरेक्शन भी हमें पता होनी चाहिए कि यहाँ डायरेक्शन से क्वेश्चन आ सकता है कि कौन सा वाला किस डायरेक्शन में देख रहा है, ठीक हो गया। अब देखिए अगर ये साउथ की तरफ देख रहा है, मतलब नीचे की तरफ देख रहे हैं, तो बी यहाँ नहीं आ सकता, बी सी दोनों साथ में आएंगे ना, तो इसका मतलब है बी सी इधर ही कोई आएगा और ये दोनों नीचे को ही देख रहे होंगे। अगर ये दोनों नीचे को देख रहे होंगे इसका मतलब ये ऊपर को देख रहा होगा, क्यों? क्योंकि यहाँ बोला गया है कि दो से ज़्यादा जने सेम साइड को नहीं देख सकते, तो ये ऊपर को ही देख रहा होगा, ठीक हो गया। अब देखिए ये दोनों एंड में है एच और ई, इसका मतलब ये भी ऐसे ही देख रहा होगा ऊपर, ठीक है, ओके। अब क्या बचा, ये सब हो गया। अब देखिए इस वाले केस में बीसी कहाँ बैठा होगा, देखिए बीसी यहीं बैठेगा, क्यों? क्योंकि या तो यहाँ को एक जगह बची है, यहाँ तो यहाँ को एक जगह बची है, क्योंकि यहाँ सात ही हो रहे थे, यहाँ आठवां यहाँ था और आठवां यहाँ था, ठीक है, ये चीज़ समझ में आ गई। क्या था, आठवां या तो यहाँ था या तो आठवां यहाँ था। अब ये कह रहा है बीसी कहाँ बैठेगा, बीसी यहीं बैठ सकता है, ठीक है, बीसी यहीं बैठ सकता है, बीसी मैंने यहाँ बैठा लिया, दोनों की डायरेक्शन है नीचे को, इसका मतलब क्या हुआ, इसकी डायरेक्शन ऊपर को होगी, इसके नीचे को नहीं, और इसके भी ऊपर को होगी, दोनों के ऊपर होगी। अगर या दोनों में से अगर एक भी नीचे को हो गया तो तीन हो जाएंगे, जो कि कंडीशन गलत हो जाएगी। तो इस केस में क्या होगा, ये ऊपर को बैठा होगा, ये भी ऊपर को बैठा होगा, ये चीज़, ठीक है, ये चीज़ हो गई। अब क्या बचा देखिए, जी वाला हो गया और जी वाला देखिए। अब देखिए यहाँ ध्यान समझिएगा, अरे यार ई और ये ऊपर को बैठा होगा। अब देखिए हमारे पास जी बचा, ठीक है, जी भी यहाँ रखना है और यहाँ भी रखना है, तो कौन सा सही हो सकता है? और कुछ बचा है, ठीक है, जी बचा है और जी देखते हैं कहाँ को रख सकते हैं। एक स्पेस यहाँ को बचा है, या तो इधर को होगा आठवां या तो इधर को होगा आठवां। देखिए जी यहाँ नहीं हो सकता, क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि अगर जी यहाँ होगा तो ये एंड बन जाएगा, डी क्या बन जाएगा, एंड बन जाएगा, और दोनों के एंड के सेम होने चाहिए। यहाँ बोला है देखिए, कहाँ बोला था, नॉट मोर देन थ्री, देखिए ये क्या बोला है, person at the extreme end facing the same direction, मतलब एंड वाले सेम डायरेक्शन फेस कर रहे हैं। अगर ये नीचे को फेस कर रहा है तो ये भी नीचे को फेस करना चाहिए, अगर इधर को एंड होता है तो इसका मतलब एंड इधर को नहीं है, एंड इधर को क्या है, नहीं है एंड, एंड इधर को ही है। अब देखिए ये ऊपर को देख रहा है तो ये भी ऊपर को ही देखेगा, और ये देखेगा नीचे को। क्यों देखेगा नीचे को? क्योंकि ये तो ऊपर है, अगर ये भी ऊपर देखने लगे तो कंडीशन वायलेट हो जाएगी पहली वाली। तो यहाँ पर होगा जी, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा हमारा बचा हुआ आ जाएगा एलिमेंट। अब बात करते हैं इसकी, क्या ये ठीक होगा? देखिए अब हमारे पास कौन कौन से बचे, एच डी हो गया क्या, एच डी हो गया, बी सी हो गया और ए हो गया, और सारे एलिमेंट आ गए क्या, एक दो तीन, जी बच गया यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ कंफर्म नहीं हो पाएगा, इस वाले केस में कंफर्म नहीं हो पाएगा, या तो हमने कोई कंडीशन मिस कर दी। A does not sit on the extreme end, ठीक हो गया, ए एंड में B is the immediate neighbour of immediate right of C, ठीक हो गया, and both face south direction, B and A are not adjacent to each other, ठीक हो गया, G does not face south, south नहीं नॉर्थ फेस कर, ओके। तो यहाँ पर जी का कोई कंफर्म नहीं है, जी इधर भी हो सकता है, तो बचा हुआ क्या है, ए बी सी हो गया, डी ई एफ, एफ यहाँ भी हो सकता है, तो यहाँ कोई कंफर्म नहीं है, एफ यहाँ भी हो सकता है, जी यहाँ भी हो सकता है, तो हम इसको सही आंसर मानेंगे। वैसे इसको ही मान सकते हैं, वो कंडीशन पे डिपेंड करेगा, वैसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है तो आंसर क्या निकलेगा, ये निकलेगा वैसे, क्योंकि यहाँ पर हमारा सब कुछ निकल जा रहा है, और एफ आ जाएगा यहाँ पर, सबकी डायरेक्शन भी आ जा रही है, यहाँ पर इनकी डायरेक्शन भी नहीं आ पाएगी। वैसे जी अगर मैं यहाँ ले लूँगा तो इसको नीचे लेना पड़ेगा, अगर जी यहाँ ले लूँगा तो इसको नीचे लेना पड़ेगा, ठीक है। अगर मान लीजिए मैंने जी यहाँ ले लिया तो इसका मतलब ये ऊपर को होगा, ये दो ऊपर को हो गए तो इसको नीचे को होना पड़ेगा एफ को, ठीक है, ये कह रहा है ये, ठीक है। तो यही इसका आंसर बनेगा मेन। अब ये हमारा आखिरी क्वेश्चन है, इसको कहीं कीजिए, ठीक है, और कमेंट में हमें जरूर बताइएगा कि आपको सेशन कैसा लग रहा है, ठीक है। क्वेश्चन टफ हैं, ठीक है, मीडियम लेवल के हैं या और हार्ड के लेवल के, कोई भी अगर आपके सीनियर Interview गए हों उन पर कोई अच्छा भयंकर क्वेश्चन आया हो उनके पास, ठीक है, तो वो पूछ सकते हैं आप हमें कमेंट में बता सकते हैं, हम उसको ऐड कर देंगे बाद में। A B C D R release, ठीक है, ये, ये आपका ईयर वाला आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ी मैथ भी आपकी अच्छी होगी अगर कैलकुलेशन स्पीड तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो यहाँ पर देखिए इनको कैसे करेंगे, सबसे पहले आप ईयर को नोट कर लेंगे। ईयर को नोट कैसे कर रहा हूँ मैं, पहले 2010 ऐसे लिखूंगा, 2013 ये आ गया, उसके बाद आ गया 2016, उसके बाद आ गया 2018, उसके बाद आ गया 2021 और उसके बाद आ गया आपका 2024 और फिर 27, ठीक है, काफ़ी साल है यहाँ पर, 2027। E is release on year divisible by 4। E क्या होना चाहिए, रिलीज होना चाहिए वहाँ पर जहाँ पर वो 4 से डिवाइड है। 4 से डिवाइड होने में कौन से नंबर है, एक ये 2024 है और 2016, ठीक है, 2016 2024 दो ही बच्चे हैं ई के वाले, ठीक हो गया। तो मैं कंडीशन ही बना दे रहा हूँ, ठीक है। तो 2016 एक ई वाला ये है और ई ई वाला है, तो एक बार एक बार ई मैंने ये ले लिया, एक बार ई मैंने ये ले लिया, ठीक है। 2 स्मार्टफोन और release between G and D, और अब क्या कह रहा है कि दो स्मार्टफोन बेचे गए, दो स्मार्टफोन रिलीज हुए जी और डी के बीच में, ठीक है। Which was launch in odd number, अब ये डी की बात करें, डी जो कि ऑड नंबर में लॉन्च हुआ, ठीक है।
डी लॉन्च हुआ ऑड में और जी और डी के बीच में दो का गैप है, मतलब दो जने बीच में आ गए। F is release in year divided by three. अब एफ तब रिलीज हुआ जब वो तीन से डिवाइड हो सकता है। तीन से डिवाइड होने वाले कौन कौन से नंबर है कैसे पता करेंगे, सारे नंबर को ऐड कर देंगे, अगर वो थ्री से डिवाइड हो जाता है तो वो भी हो जाएगा। जैसे दो और एक तीन, ये थ्री है, इसका सम कितना है थ्री है, तो ये डिवाइड हो जाएगा। ये तीन एक चार छः, ये भी डिवाइड हो जाएगा। छः सात आठ नौ है, तीन एक चार पाँच छः, ये भी डिवाइड हो जाएगा। हाँ छः सात आठ नौ, ये भी डिवाइड हो जाएगा, ये तीनों डिवाइड हो जाएंगे। ओके, आठ एक नौ दस ग्यारह, ये नहीं हो सकता। दो तीन चार पाँच, ये नहीं हो सकता। छः सात आठ ये नहीं हो सकता। नौ दस ग्यारह, ये नहीं हो सकता। मतलब ये तीन साल ऐसे हैं जो कि एफ से डिवाइड हो सकते हैं, मतलब तीन से डिवाइड हो सकते हैं, मतलब एफ इन तीनों में से कहीं भी आ सकता है, दस में, तेरह में, छः में। अरे यहाँ तो ई बैठा है, मतलब इन दोनों में एफ आएगा, इन दोनों में से किसी में एफ आ सकता है, तो मैं ऐसे करके एफ लिख दे रहा हूँ। इसमें तीनों में आ सकता है, यहाँ तीनों में आ सकता है। ओके, ठीक है, कह रहा है the number of smartphone released between C and B as same as the number of smartphone release between B and A. अच्छा, तो यहाँ पर क्या कह रहा है सी और बी के बीच में जितने लोग हैं, मतलब जितने टेलीफोन आए होंगे उतने ही बी और ए के बीच में आएंगे, तो उसको हम ऐसे नोट कर लेंगे। ओके हो गया। ठीक है, कह रहा है विच विच अच्छा ए की बात करें, which is not release in year divided by seven. अच्छा ए क्या होना चाहिए, सेवन से डिवाइड नहीं होना चाहिए। अब जो सेवन का डिविजिबिलिटी रूल होता है, ठीक है, जो हमने बाद में सिक्स सेवन में ही पढ़ा था, थोड़ा सा कठिन होता है, ठीक है, तो हम लोग डिवाइड करके पूरा देखेंगे। वो डिविजिबिलिटी रूल मेरे को याद भी नहीं है सेवन का, ठीक है, थोड़ा सा टफ होता है सेवन का, ठीक है, तो इस वजह से याद नहीं है। A does not release adjacent to D, A D के बगल में नहीं रहता, A does not release adjacent to D. अच्छा ए जो है वो डी के बगल में नहीं निकालता फोन। ओके, और कोई कंडीशन छूट गई क्या? F is release in year divided by but after D. अच्छा ये भी कंडीशन छूट गई, देखिए बट आफ्टर डी, मतलब जो एफ है वो डी के बाद निकालता है। अब का जो एफ है वो कब निकालता है, डी के बाद आता है एफ का। अब देखिए एफ के लिए तीन ही जगह बच रही थी इस वाले केस में, इस वाले केस में देखिए यहाँ पर देखिए ध्यान से, एफ इन तीनों में आ पा रहा था, इस वाले केस में सिर्फ इन दो पर ही आ रहा था। एफ टॉप में आ नहीं सकता, क्यों नहीं आ सकता, क्योंकि वो डी के बाद आना चाहिए, मतलब इसका मतलब एफ यहाँ पर आएगा, एफ यहाँ पर आएगा तो डी यहाँ पर आएगा। अब देखिए डी से छोड़ दो छोड़ के जी होना चाहिए, तो यहाँ पर जी आएगा, ठीक हो गया। डी होना चाहिए था ऑड में, जबकि ये तो इवन में है, तो ये गलत हो गया, ये कंडीशन गलत हो गई, मतलब ये कंडीशन मैंने गलत मानी थी, इसका मतलब ई यहीं पर होगा। अब देखिए एफ कहाँ होगा, एफ टॉप में नहीं हो सकता, एफ यहाँ नहीं हो सकता, क्यों, क्योंकि उसके ऊपर डी आना चाहिए था, डी फिर ये इवन में हो जाएगा, तो इसका मतलब डी तो आएगा यहाँ पर, एफ आएगा यहाँ पर, इन यही तीन बचा जगह बची, क्योंकि ये तीन ही जो है वो थ्री से डिवाइड हो पा रहे हैं एफ के केस में, तो एफ के तीन जगह बची थी, इसमें एफ यहाँ पर आ गया, डी यहाँ पर आ गया, डी से दो छोड़ के जी होगा, तो एक दो छोड़ के जी नीचे की तरफ आएगा, ठीक है। अब देखिए A is not adjacent to D है, ओके। तो देखिए यहाँ पर क्या कह रहा था, सी से जितना छोड़ के बी होगा उतना ही छोड़ के ए होगा। अब यहाँ पर हमारी सिर्फ एक ही कंडीशन बची है, बी को यहीं लेना पड़ेगा तभी मैं ए को यहाँ ले पाऊंगा। ए को नीचे क्यों ले रहा हूँ, क्योंकि ए ऊपर नहीं आ पाएगा डी के बगल में, तो यहाँ पर सी आ जाएगा। तो ये आपका आंसर बने, ठीक है। क्या करा मैंने, बी से दो छोड़ के ए है, बी से दो छोड़ के ही सी है। सी ऊपर क्यों रखा, सी ऊपर क्यों रखा, क्योंकि ए ऊपर नहीं आ सकता, क्योंकि यहाँ बोला है ना एडजेसेंट टू ए नहीं हो सकता, तो ये ऐसे बनेगा, ठीक है। ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो होप करूंगा समझ में आया होगा, ठीक है। नहीं आएगा तो एक बार रिवीजन कर लीजिएगा फिर से, फिर आपको आ जाएगा, ठीक है। इसी तरह से आपके क्वेश्चन में कोई डाउट आता है तो हम देखेंगे, ठीक है। आने वाली वीडियोस, अभी दो तीन वीडियो और आएंगी, ठीक है। मैं आज ही उन वीडियो को बना लूँगा, और अगर वो एडिट हो जाती हैं आज में तो आज ही आपको एक दो तीन घंटे का लेक्चर मिल जाएगा। अगर आज एडिट नहीं हो पाएंगी तो कल या परसों की वीडियो में आ जाएंगी, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही रखेंगे। Thank you watching, good bye, take care.